सुप्रभात प्यारे बच्चों, हिंदी की क्लास में आप सभी का फिर से स्वागत है। बच्चों, मैं आज आपके लिए एक कविता लेके आई हूँ। चलिए आज का कविता शुरू करते हैं। कौवा करता काव काव, नौका जाता गाँव गाँव। खिलौना पापा लेकर आए, लौकी की सब्ज़ी बनवाए। मम्मी कचौड़ी लेकर आई, हमने खूब मौज से खाई। फौजी रहता है सरहद पर, दुश्मन भागे उससे डर कर। बच्चों, अभी हमने जो कविता सुना, उस कविता में कुछ ऐसे शब्द हैं जिनमें औ की मात्रा का प्रयोग होता है, जैसे कौवा, नौका, खिलौना, लौकी, कचौड़ी, मौज, फौजी, दौड़। बच्चों, अभी हमने जो शब्द देखे और सुने, उन सारे शब्दों में औ की मात्रा का उच्चारण होता है। औ की मात्रा इस प्रकार दिखता है। औ की मात्रा व्यंजनों पर लगाकर कैसे पढ़ते हैं, चलिए पढ़ते हैं। क में औ की मात्रा कौ, ख में औ की मात्रा खौ, ग में औ की मात्रा गौ, घ में औ की मात्रा घौ, च में औ की मात्रा चौ, छ में औ की मात्रा छौ, ज में औ की मात्रा जौ, झ में औ की मात्रा झौ, ट में औ की मात्रा टौ, ठ में औ की मात्रा ठौ। तो बच्चों, इस प्रकार हम क से लेकर ज्ञ तक औ की मात्रा लगाकर पढ़ पाएंगे, लिख पाएंगे, ठीक है। तो बच्चों, आज का हमारा विषय वस्तु यही औ की मात्रा है। तो पहले आप सब अपने हिंदी किताब को देखो। ये है औ की मात्रा। औ की मात्रा इस प्रकार दिखता है। अभी चलो कैसे औ की मात्रा लगाकर शब्दों को पढ़ते हैं। पहले इधर लिखा है, चित्र पहचानो, वर्ण और मात्रा मिलाकर शब्द पढ़ो। तो इधर पहले लिखा है न औ क आ, नौका।
क औ आ कौआ। ल औ क ई लौकी। ई ख ल औ न आ खिलौना। क च औ ड ई कचौड़ी। त औ इ ल य आ तौलिया। च औ क ई द आ र चौकीदार। तो बच्चों, इस प्रकार व्यंजनों में औ की मात्रा लगाकर पढ़ा जाता है। अभी चलो तुम्हारे किताब में और कुछ शब्द हैं, उन सारे शब्दों को भी पढ़ते हैं। इधर पहले लिखा है चौकी, फौजी, कौन, मौजा, मौसम, औरत, डोल ढोल, जौनपुर, कौड़ी, सौदा, बौना, दौड़, बिछौना, चौराहा, कौमियत, जहरी, पौधा, मौसा, पकौड़ी, नौकरानी। तो बच्चों, अभी हमने ये सारे शब्द पढ़ लिए। अभी चलो तुम्हारे किताब में कुछ वाक्य हैं, उनको भी पढ़ते हैं। पढ़ो, समझो और लिखो। गौरी के मौसा फौज में काम करते हैं। वे जौनपुर में रहते हैं। गौरी के मौसा आने वाले थे, इसलिए गौरी चौक से लौकी लाई। उसने लौकी की बर्फी बनाई। गौरी के मौसा आ गए, साथ में उनका नौकर भी आया। नौकर बौना था। उसने बड़े मौज से पकौड़ी खाई। खेल खिलौने राजा भैया, यह है तोता, यह गौरैया। तो बच्चों, अभी हमने ये सारे वाक्य भी पढ़ लिए। तो चलिए अभी इनमें कुछ ऐसे शब्द हैं जिनका अर्थ हमें लिखना है, समझना है। तो इधर पहले लिखा है नौका। नौका क्या होता है? नौका अर्थ डंगा, ଯେଉଁଥିରେ ଆମେ नदी पार ହୁଅନ୍ତି। फिर उसके बाद लिखा है कौवा। कौवा एक प्रकार का पक्षी है, ଯାହାକୁ ଆମେ ଓଡ଼ିଆରେ କାଉ ବୋଲି କହନ୍ତି। फिर उसके बाद लिखा है खिलौना। खिलौना अर्थ ଖେଳନା, ଯେଉଁଥିରେ କି ତୁମେମାନେ ଖେଳିବାକୁ ବହୁତ ଭଲ ପାଅ। फिर उसके बाद लिखा है लौकी। लौकी एक प्रकार का सब्जी होता है। तो लौकी अर्थ ଲାଉ, ଏହା ଏକ ପ୍ରକାର ପରିବା। फिर उसके बाद लिखा है बौना। बौना अर्थ ବାମନ। ଯେଉଁ ଲୋକମାନଙ୍କର ଉଚ୍ଚତା ବଢ଼େ ନାହିଁ, ସେ ଗେଡ଼ା ହେଇ ରହିଯାଆନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କୁ ଆମେ ବାମନ ବୋଲି କହୁ। ତ ବୌନା अर्थ ବାମନ। फिर उसके बाद लिखा है मौसम। मौसम अर्थ ପାଗ ବା ଋତୁ। फिर उसके बाद लिखा है औरत। औरत अर्थ ହେଲା ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ବା महिला। फिर उसके बाद लिखा है नौकरानी। नौकरानी अर्थ चाकरानी। तो बच्चों, ये सारे शब्द का अर्थ हम अभी जान लिए। आप सब इनको अपने हिंदी कॉपी में लिखना, ठीक है। तो बच्चों, अभी चलो तुम्हारे किताब में कुछ प्रश्न है, उनका उत्तर हम अभ्यास करते हैं। तो पहले एक नंबर पर लिखा है, दिए गए शब्दों को शुद्ध कर कर लिखो। तो बच्चों, यहाँ पर कुछ शब्द लिखे हैं, उन्हें हमें शुद्ध कर कर लिखना है, मतलब ठीक कर कर लिखना है, उनका मात्रा को ठीक कर कर लिखना है। तो इधर पहला शब्द लिखा है फौज। तो फ में जो ओ की मात्रा है उसे हम औ की मात्रा करेंगे तो हो जाएगा फौज। फिर इधर लिखा है चौखट। तो च में जो ओ की मात्रा है उसे हम औ की मात्रा करेंगे तो हो जाएगा चौखट। फिर इधर लिखा है दौड़। तो द में ओ की मात्रा है उसे हम औ की मात्रा करेंगे तो हो जाएगा दौड़। फिर इधर लिखा है खिलौना। तो ल में जो ओ की मात्रा है उसको हम औ की मात्रा करेंगे तो हो जाएगा खिलौना। फिर इधर लिखा है मौका। तो हम म में जो ओ की मात्रा है उसे औ की मात्रा करेंगे तो हो जाएगा मौका। तो इधर लिखा है औरत। तो ओ को हम औ करेंगे तो हो जाएगा औरत। तो इस प्रकार एक नंबर होगा। फिर दो नंबर देखेंगे। दो नंबर पर लिखा है उदाहरण के अनुसार शब्दों को मात्राओं को अलग करके लिखो। तो इधर एक उदाहरण दिया गया है मौसी। तो इधर व्यंजनों को और मात्राओं को अलग कर कर लिखा गया है। कैसे? म, औ, स, ई, इस प्रकार। तो हमें इन सारे शब्दों को भी उसी प्रकार व्यंजनों को और मात्राओं को अलग कर कर लिखना है। तो इधर पहला शब्द लिखा है सौदागर। तो इसको हम अलग कर कर लिखेंगे। पहले लिखेंगे स, फिर औ, फिर द, फिर आ, फिर ग, फिर र, हो जाएगा सौदागर।
फिर इधर लिखा है चौक, तो हम इसको अलग करके लिखेंगे। पहले लिखेंगे च, फिर औ, फिर क, तो हो जाएगा चौक। फिर इधर लिखा है मौसम, तो इसको भी हम अलग करके लिखेंगे। पहले लिखेंगे म, फिर औ, फिर स, फिर म, तो हो जाएगा मौसम। फिर इधर लिखा है तौलिया, तो इसको भी हम अलग करके लिखेंगे। पहले लिखेंगे त, फिर औ, फिर ई, फिर ल, फिर य, फिर आ, हो जाएगा तौलिया। तो बच्चों इस प्रकार दो नंबर होगा। अभी तीन नंबर देखेंगे। तीन नंबर पर लिखा है चित्र पहचान कर नाम लिखो। तो बच्चों यहाँ पे कुछ चित्र है, उनके नाम हमें लिखने हैं। तो ये पहला चित्र कौन सा है? औरत, तो हम इधर औरत लिखेंगे। तो ये दूसरा चित्र किसका है? हथौड़ी, तो हम इधर हथौड़ी लिखेंगे। फिर इधर देखो, इधर नौके का चित्र है, तो हम इधर लिखेंगे नौका। फिर इधर कौवा का चित्र है, तो हम इधर लिखेंगे कौवा। फिर इधर जौहरी का चित्र है, तो हम इधर लिखेंगे जौहरी। फिर इधर पौधे का चित्र है, तो हम इधर लिखेंगे पौधा। तीन नंबर इस प्रकार होगा। तो बच्चों आप सब इन सारे प्रश्नों के उत्तर को अपने हिंदी कॉपी में और हिंदी किताब में लिख लेना। ठीक है, अभी मैं चलती हूँ, दोबारा फिर से आऊँगी और एक नए मात्रा के साथ। मैं रहती हूँ, धन्यवाद।